जिनकी मैं शुरुआत करता हूँ सर से, लेकिन सबसे पहले सर, सबसे पहली FIIs Morgan Stanley, और आप उनके साथ इतनी लंबी इनिंग 26 साल की, मतलब जनरली मैंने ये देखा है बहुत सारे दोस्त लोग हैं FIIs में, लेकिन इतना लंबा कोई टिकता नहीं है।
नहीं, Morgan Stanley खास फर्म है, बहुत खास जगह है, और जिनको भी इंटरेस्ट है शेयर बाजार में या investment बैंकिंग में, कैपिटल मार्केट्स में, तो Morgan Stanley में तो ज़रूर आना चाहिए।
क्या बात है, और
दुनिया की श्रेष्ठ फर्म है मेरे हिसाब से इस क्षेत्र में।
क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। आ, आ, एक चीज़ और कहना चाहता हूँ सर, आमतौर पर कई सारे FIIs हैं जो हिंदुस्तान में बड़ा पैसा लगा रहे हैं, लंबे समय से हैं, और हम कोशिश भी करते हैं उनके लोगों को बुलाएं, जानें, समझें, हमारे दर्शक जो हिंदी बोलने समझने वाले हैं, लेकिन बड़ा मुश्किल है पकड़ना, क्योंकि सर नेचुरली आपके जो क्लाइंट्स हैं या आपके जो इन्वेस्टर्स हैं वो इंग्लिश स्पीकिंग है ज़्यादातर है, लेकिन फिर भी सर आप हर बार हमारे लिए समय निकालते हैं, ये आपकी एक CSR activity है, मैं, मैं ये समझता हूँ।
नहीं, श्रेय आपको जाता है अनिल जी, आपने मुझे प्रोत्साहन दिया कि हिंदी में बात करो, ज़्यादा लोगों को समझ में आएगा। अंग्रेज़ी की ऑडियंस इतनी छोटी है, पाँच प्रतिशत ऑडियंस है पूरी टीवी ऑडियंस में, मतलब ये अपने शेयर बाजार की न्यूज़ चैनलों में, तो पहुंच नहीं होती है और ज़्यादा लोगों को समझ में आया।
जी।
तो मैं कोशिश कर रहा हूँ इतने सालों से और आपसे सीख रहा हूँ थोड़ी थोड़ी हिंदी।
नहीं नहीं सर प्लीज, तो नहीं, बहुत मज़ा आता है। और आ, हमारे
हिंदी इतनी, इतनी स्पष्ट नहीं है और टेक्निकल नहीं, टेक्निकल शब्दों में थोड़ी परेशानी होती है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा।
ना ना बहुत अच्छी है। हाँ, वहाँ दिक्कत <laughs> ना ना, आप बिल्कुल जहाँ if you are short of words आप आराम से इंग्लिश बोलिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हमारा इरादा तो ये कि हमारे दर्शक समझ पाएँ कि FIIs भारत को कैसे देखते हैं। तो अभी आप ही ये हाल ही में आपकी कॉन्फ्रेंस भी हुई, और मेरे ख्याल से हिंदुस्तान में जितने भी दुनिया भर के इन्वेस्टर्स के लिए कॉन्फ्रेंसेज होती हैं, उनका एक दौर चलता है, कई सारे ब्रोकरेजेस करते हैं, सबसे ज़्यादा मोस्ट अवेटेड Morgan Stanley की कॉन्फ्रेंस होती है कि यहाँ किसको इनविटेशन आया है, किस कंपनी को मौका मिल रहा है रिप्रेजेंटेशन देने का, आ, स्टेज मिल रहा है। आ, इस बार का रेस्पॉन्स कैसा रहा सर?
तो आपने जैसे कहा कि Morgan Stanley भारत में सबसे पहले FII थी, तो भारत में सबसे पहले कॉन्फ्रेंस भी Morgan Stanley ने रखा था।
अच्छा,
मेरे हुए सत्ताईस साल, थोड़ा सा करेक्शन है, और ये हमारी छब्बीसवीं कॉन्फ्रेंस थी।
हम्म, ओके, क्या बात है,
तो मैं हर कॉन्फ्रेंस में था। हमारे एक्चुअली एशिया पैसिफिक में भी अभी बाईस तेईस कॉन्फ्रेंसेज हो गई है, मतलब लगातार छब्बीस सालों से हम कर रहे हैं।
क्या बात है।
तो
और इस बार की कॉन्फ्रेंस की खास बात है
हाँ, तो भारत में जो इंटरेस्ट है वो ऊंचाई पे ही है, और जो बाहर के निवेशक हैं उनको दिक्कत सिर्फ मूल्यांकन से, वैल्यूएशन से है।
जी। अच्छा। <laughs>
तो वो अभी जान रहे हैं उनको। मैं आपको बताऊं एक्चुअली में जो रियल ग्राउंड रियलिटी, हमारे यहाँ जो निवेशक हैं, खास करके रिटेल निवेशक, वो भारत को ज़्यादा अच्छी तरह से समझते हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा समझते हैं।
जो दूर बैठे हैं, जो लंदन में बैठे हैं, जो न्यूयॉर्क में बैठे हैं, उनको उतनी समझ में नहीं आ रही है जो भारतवर्ष में आज हो रहा है।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म,
क्योंकि ये ये मैं जैसे एकदम क्रूडली बोलूँ तो घोड़ा तबेले के बाहर निकल गया है।
भाग रहा है।
हाँ, और इन, इन, इन्हें ये समझ में नहीं आ रहा है जो परिवर्तन हुआ है पिछले पाँच दस सालों में, वो उनकी समझ में अभी तक आया नहीं है।
हम्म।
तो वो समझ रहे हैं। मेरे हिसाब से अगर आप, मैं अगर एक, एक फोरकास्ट करूं तो अगले छः महीने में भरपूर मात्रा में फ्लोज आने वाले हैं।
क्या बात कर रहे हैं? मैं, मैं, मेरा सर नेक्स्ट सवाल मैं यही पूछने वाला कि भाई ये क्यों बेच रहे हैं?
नहीं, कि वो हम लोग खरीद रहे हैं ना। आप समझो, अगर, अगर आप एक टोटल मारो तो कुछ डेली बेसिस पे पंद्रह सौ करोड़ की बाइंग हो रही है रिटेल की, डायरेक्ट म्यूचुअल फंड के थ्रू, इंश्योरेंस कंपनी के थ्रू, एच एन आई की और पी एम एस स्कीम्स में सब मिला के हर रोज पंद्रह सौ करोड़ की डेली बाइंग है।
हाँ। हम्म। करेक्ट। हम्म। हम्म। राइट। करेक्ट।
आप बाजार में आओ सवा नौ को पंद्रह सौ करोड़ की बाइंग।
तैयार है।
हाँ, अब आप समझो कि इसमें म्यूचुअल फंड वाले हैं, इंश्योरेंस वाले हैं।
<laughs> जी।
अगर ऐसा सोचे कि बाजार बहुत महंगा हो गया, मैं पाँच दिन के लिए नहीं खरीदता हूँ, तो पाँच दिन के अंत पे उनके पास पाँच हजार करोड़ का बैलेंस हो जाएगा।
हाँ। फिर लगो।
हाँ, तो और मुश्किल होगी। अब बाजार में डेली बेसिस पे नेट फ्लो तो जीरो होता है, ठीक है, तो अब खरीदने वाले तो सवा नौ को तैयार हो जाते हैं, तो बेचने वाला कौन है?
करेक्ट। हाँ।
तो बेचने वाला आज के देश में सिर्फ बाहर के इन्वेस्टर है, वही तो माल दे रहे हैं जो लोकल्स खरीद रहे हैं।
करेक्ट।
अब ऐसा होने वाला है अगले छह महीने में कि एक तीसरा खिलाड़ी अंदर आ रहा है जो माल देगा, वो है कॉर्पोरेट कंपनी।
हम्म। अच्छा। प्रमोटर, इनसाइडर।
हाँ, कंपनीज अब, अब कंपनीज ने कैपिटल रेस करने वाले हैं।
हम्म।
तो जैसे ही ये सब इश्यूज शुरू हो गए और एकदम जल्द में आने वाले हैं ये इश्यू, सब लाइंड अप है, आप सेबी की डेटा में देख लो, सब लोग ने फाइलिंग कर दी है और अब लॉन्च होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
जैसे ही वो आए, उनकी इश्यूज को खरीदने के लिए बाहर के निवेशक आ जाएंगे।
हम्म।
तो आपको अब एक समय आएगा जब सेलर जो है, जो बेचने वाला है, वो कंपनी होगी और खरीदने वाला हमारे लोकल होंगे और बाहर के निवेशक होंगे। तो इतना, इतना सिंपल है, इसमें ज्यादा।
ओके।